मीन रासी वालों का आजिका रासी फल यानी की 17 जुलाई 2020 का रासी फल तो नमस्कार मित्रों आईए आजिके बेडियों की सुरुआत करते हैं सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 17 जुलाई 2020 के पंचान के बारे में आज तिथी है दुआदसी नक्षत्र है रोहिनी पक्ष है क्रिस्न पक्ष और दिन है सुक्र बारे आज के दिन सुर्य उदे हो रहा है 5 बज के 34 मिनट में सुर्यास्त है 7 बज के 19 मिनट में रितू है वर्सा और आज का दिन काल है 13 घंटे 45 मिनट 33 सेकेंड का महिना है स्राबन और आज के दिन सुब समय शुरू होता है 11 बज के 50 मिनट एम से 12 बज के 54 मिनट पीम तक असुभकाल सुरू होता है 8 बज के 19 मिनट एम से 9 बज के 14 मिनट एम तक और दुबारा है 12 बज के 54 मिनट पीम से 1 बज के 49 मिनट पीम तक आज के दिन राहु काल सुरू होता है दस बज के 43 मिनट एम से बारह बज के 27 मिनट पी एम तक आज के दिन दिसा सूल है पस्चिम दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग इस वेडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का सुभ रंग, सुभ अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें, सुनें और आज माने का प्रयास करें लेकिन सबसे पहले इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लें इंस्टाग्राम का लिंक आपको नीचे मिल जाएग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है लिंक पर क्लिक करें और मुझे फॉलो करें तो अब हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके प्रेम शंबंध के बारे में मित्रों प्रेम शंबंध के दृष्टी कौन से आज का दिन आपके लिए शामाने से बहुत ज्यादा नीचे है आज के दिन अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से अपने शंबंध को आप मजबूत करने का प्रयास करें आज के दिन अगर आप उनसे नोक जोक करते हो आज के दिन अगर आप उनसे बहस करते हो तो आपका प्रेम शंबंध कमजोर हो जाएगा इस बात को आप याद रख वैसे अगर आपके कामकाज की और देखा जाए तो कामकाज के दृष्टी कौन से आपका शमय शामानी रहेगा न जयादा बेहतर न जयादा खराब आज के दिन अपने कामकाज में अपने काड़े छित्र में आपके जो सहकर्मी हो आपके जो भी कर्मचाडी होंगे उनके साथ अपने शम्बंध को मजबूत करने का प्रयास करें क्यूंकि आज के दिन हो सकता है आपके कामकाज में आपके काड़े छित्र में किसी बिक्ती के शाथ आपका शम्बंध खराब हो जाए कमजोर हो जाए इसके बाद है आपका बैवाहिक जीवन तो बैवाहिक जीवन के दृष्टी कौन से आपका शम है शामान्य से थोरा सा नीचे है आज के दिन आपके जीबन साथी की सुस्ती के वजह से आपके कुछ महत्वपूर्ण कार्ज पर पानी फिर जाएगा और इस वजह से आपका बैवाहिक जीबन आपका दामपत्य जीबन कमजोर हो जाएगा, खराब हो जाएगा इसके बाद है आपका घर पड़िबार, मित्रों पाड़िबारिक जीबन के द्रिष्टी कौन से आपका शमय शामान्य से थोरा सा नीचे है, आज के दिन हो सकता है, आपका कोई कड़ी भी आपका फाइदा उठाने का प्रियास करेगा, जिस व्यक्ती पे आप बहुत ज्याद भरोसा करते होंगे, आज के दिन व्यक्ती आपको धोखा देने का प्रियास कर सकता है, इसके बाद है आपका धनशम पती, तो पैसों के द्रिष्टी कौन से आपका शमय सामान्य तोड़ पे सही रहेगा, आज के दिन अगर अपने खर्चे पर आप कंट्रोल कर लेते हैं, तो आने वाले समय में आपको पैसों की कहीं कोई शमस्या नहीं होगी, वैसे अगर आपके स्वास्त की और देखा जाए, तो स्वास्त के द्रिष्टी कौन से आपका शमय सामान्य से थोरा सा नीचे है, आज के दिन आपको अपने रहन सहन, अपने खान पान के परती सापध जान रहना होगा, जिस वस्तू से आपको अलर्जी हो, जो खाने पीने के बाद आपका श्वास्त खराब हो जाता हो, आज के दिन ऐसे वस्तूओं का सेबन आप बिलकुल भी ना करें, आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है हरा और फिरोजी, आज के दिन आपके लिए भ शांदार बनाने के लिए आप सुर्ज उदय के समय भगबान सुर्ज को तामबे के पात्र से अर्ग दें, अगर आप ऐसा कर लेते हैं, तो आज के दिन आपका शमय सांदार हो जाएगा, और कहीं कोई पड़ेशानी, कहीं कोई शमस्या नहीं होगा, तो इस वेडियो को अप लाइक कर दें, हर जगह सेयर कर दें, हम सब मिलते हैं फिर एक नए वेडियो में, धन्यवाद